आपके हर बिल को बनाने और उसका हर हिसाब रखने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।
नमस्कार, आज के इस वीकली आउटलुक में आपका स्वागत है। सबसे पहले अगर हम सोने चांदी की बात करें तो पिछले हफ्ते के अंदर हमने देखा कि सोने और चांदी दोनों में ही हमने एक ज़बरदस्त गिरावट बनते हुए देखी है प्राइजेस के अंदर। कहीं ना कहीं डॉलर इंडेक्स में जो तेज़ी आई है ये प्राइजेस पे इम्पैक्ट ज़्यादा डालते हुए दिखाई दे रही है। जहां हमने डॉलर इंडेक्स को बीस साल के हाई पे आते हुए देखा, साथ में बॉन्ड यील्ड को बढ़ते हुए देखा, ये कहीं ना कहीं सोने और चांदी पे दबाव दे रहा है। अगले हफ्ते फेड की मीट है जहाँ पे इंटरेस्ट रेट पॉइंट फाइव से बढ़ने की उम्मीद है, जिसके चलते प्राइजेस के अंदर ज़बरदस्त गिरावट का माहौल बना हुआ है। टेक्निकली भी देखें तो मार्केट ने एक बार सपोर्ट लिया जरूर है अठारह सौ सत्तर, अठारह सौ अस्सी के सपोर्ट पे, बट कहीं ना कहीं अभी भी प्राइजेस में रिकवरी आ रही है जियोपॉलिटिकल टेंशन को लेकर। बट जो फिजिकल डिमांड की अगर हम बात करें तो इंडिया और चाइना दोनों में ही हमने देखा फिजिकल डिमांड मार्केट में काफ़ी हैम्पर हुई है। टाइमिंग हमें लगता है gold काफ़ी क्रिटिकल लेवल पे है, उन्नीस सौ बीस के ऊपर निकलने पे ही हम एक अच्छी तेजी देख पाएंगे। अदरवाइज मार्केट एक साइडवे टू नेगेटिव रह सकता है फेड की अपडेट से पहले पहले। अगले हफ्ते के लिए इक्यावन एक सौ से दो सौ की रेंज काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। इस ड्रॉप पे हम सोने को ले सकते हैं, बट ध्यान रखिए तेजी के लिए हमें बावन दो सौ का लेवल तोड़ के होल्ड करना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वहीं अगर चांदी की बात करें तो gold के मुकाबले चांदी में ज़्यादा गिरावट देखी गई, जिस ढंग से बेस मेटल में गिरावट है। बासठ पाँच सौ से तिरसठ हज़ार का एक अच्छा सपोर्ट लेवल है, यहाँ से चांदी में वापस बाइंग लौटते हुए दिखाई देगी, बट तेजी करने के लिए पैंसठ पाँच सौ का लेवल तोड़ के होल्ड करना काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। डोमेस्टिक मार्केट में रुपए की गिरावट के चलते थोड़ा बहुत सपोर्ट फिर भी मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। एनर्जी कॉम्प्लेक्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पे हमने एक शानदार रिकवरी देखी है crude और नेचुरल गैस में उम्मीद के हिसाब से। टाइमिंग हम देखते हैं कि पिछले तीन महीने से एक ब्रॉडर रेंज बना हुआ है कि पिछले दो महीने से कि सेवेंटी फाइव हंड्रेड के नीचे नहीं जा पा रहा है, एटी टू एटी थ्री के ऊपर सस्टेन नहीं कर पा रहा है। तो कहीं ना कहीं टेक्निकली ओवरबॉट होने के चलते मे बी पॉसिबल है कि हम एटी टू एटी थ्री हंड्रेड का लेवल फिर से टेस्ट करने के बाद एक प्रॉफिट बुकिंग वापस देखने मिल जाए। रशिया का जो सप्लाई है वो कम होने की वजह से प्राइजेस को सपोर्ट मिला है और चाइना में कोरोना कंसर्न की वजह से जो दबाव था वो अब कहीं ना कहीं समाप्त होता हुआ दिखाई दिया है। साथ में यू एस ने अपने स्ट्रेटेजिक रिजर्व भी ओपन कर रखे हैं और प्रोडक्शन भी कंटिन्यू बढ़ा रहा है, जिसके चलते हायर लेवल्स पे दबाव बन सकता है। तो अगले हफ्ते के लिए एटी टू एटी थ्री हंड्रेड नकारा नहीं जा सकता है, बट वो लेवल पे सस्टेन नहीं करेगा, दबाव बनेगा और सेवेंटी सिक्स हंड्रेड तक के लेवल हम crude में देख पाएंगे। तो सेल ऑन रैली की स्ट्रेटेजी अपना के चलनी चाहिए। नेचुरल गैस में भी ऐसा ही कुछ हाल है, क्योंकि जब तक यूक्रेन, रशिया और यूरोप मार्केट क्या चीज़ें सेटल नहीं होता है, नेचुरल गैस में अभी भी तेजी का ही रुख रहेगा। टेक्निकली ओवरबॉट होने के चलते हमें उम्मीद है कि प्राइजेस पाँच सौ बीस से पाँच सौ पच्चीस के एक पुल बैक मिलता है तो लेके चलिए। जब तक पाँच सौ के ऊपर मेंटेन है, पॉसिबल है हम पाँच सौ अस्सी से पाँच सौ नब्बे तक का भी लेवल नेचुरल गैस में देख पाएंगे। वहीं पूरे बेस मेटल पैक की बात करें तो काफ़ी सरप्राइज मूव आता हुआ दिखाई दिया। पूरे बेस मेटल पैक के अंदर हमने ज़बरदस्त गिरावट आती हुई देखी, जहां कॉपर में हमने ढाई परसेंट की गिरावट, जिंक के अंदर करीबन साढ़े चार परसेंट की गिरावट, निकल में ट्रेड ज़्यादा नहीं पड़ रहा बट सवा परसेंट की तेज़ी जरूर दिखा रहा है। वहीं अगर हम लेड और लेड की बात करें एक परसेंट की गिरावट, एल्यूमिनियम में करीबन छः परसेंट की गिरावट हमने आते हुए देखी है। ओवरऑल चाइना जिस ढंग से लॉकडाउन में गया है, डिमांड कंसर्न बने हुए हैं, जिसकी वजह से प्राइसेस में गिरावट है। साथ में डॉलर इंडेक्स की तेजी की वजह से भी ये गिरावट जारी रही है। टेक्निकली थोड़ा ओवरसोल्ड जोन हम बोल सकते हैं, पिछले एक महीने में हमने ज़बरदस्त गिरावट जो देखी उसके चलते, बट कहीं ना कहीं अभी भी डिमांड के डिमांड के कंसर्न्स की वजह से प्राइसेस में दबाव बना हुआ है। कॉपर की बात करें तो सात सौ अस्सी का एक बेस बनता हुआ दिखाई दे रहा है, मे बी पॉसिबल सात सौ पचहत्तर तक का लेवल मिले, बट जब तक आठ सौ के ऊपर प्राइसेस नहीं निकलता दबाव बना हुआ रहेगा। जिंक के अंदर अगर हम बात करें तो प्राइसेस ने कल काफ़ी बड़ी गिरावट आते हुए दिखाई दी है। तीन सौ पैंतीस से लेकर तीन सौ सत्तर का एक जोन रहेगा, इस जोन में मार्केट ट्रेड करते हुए दिखाई देंगे। वहीं एल्यूमिनियम की अगर हम बात करें तो एल्यूमिनियम के प्राइसेस के अंदर भी हमने छः परसेंट की गिरावट आती हुई दिखी है, दो सौ पचास तक का सपोर्ट आता हुआ दिखाई दे सकता है। एंड अंत में लेड की बात करें तो लेड एक सौ अस्सी से एक सौ नब्बे के रेंज में ही ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा। ओवरऑल बेस मेटल में थोड़ा कॉशियस रह के काम करना चाहिए। धन्यवाद।